हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि open office या फिर एम एस वर्ड में आप image कैसे ऐड कर सकते हैं एंड उनको कैसे एडिट कर सकते हैं। साथ ही साथ हम ये भी सीखेंगे कि अगर हमें ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करने हैं एंड अगर उनको हमें एडिट करना है तो वो हम कैसे करेंगे। So these are the topics जो आज हम अपनी वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो अगर आपको ये टॉपिक डिटेल में समझना है और प्रैक्टिकली देखना है तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो हमारा जो फर्स्ट पॉइंट है वो है हमारा insert an image to document from various sources. So यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे सोर्सेज होते हैं या फिर तरीके होते हैं जिनके थ्रू हम अपने डॉक्यूमेंट में या फिर open office राइटर में हम अपनी images को ऐड कर सकते हैं। So there are five ways जिनके थ्रू आप अपनी image को ऐड कर सकते हैं अपने open office राइटर के अंदर। First one is drag and drop, second is insert picture dialog, third one is image from the clipboard, and fourth one is image using scanner, and the last one is image from the gallery. So one by one मैं आपको सारे तरीके बताऊंगा जिनके थ्रू आप अपनी images को ऐड कर सकते हैं इस डॉक्यूमेंट के अंदर। So the first way is drag and drop option. तो मैंने कुछ images को अपने डेस्कटॉप पर ऐड कर लिया है ताकि मैं अपने इस डॉक्यूमेंट में उन images को ऐड कर सकूं। सो, मैं इस विंडो को थोड़ा सा resiz कर लेता हूं ताकि आप इजीली देख पाएँ उसको। सो, देखिए यहाँ पर मेरी एक image है जो मैं ऐड करना चाहता हूँ अपने इस डॉक्यूमेंट के अंदर। सो, इस image को ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, लेफ्ट क्लिक आप इस पर क्लिक करिए एंड अपने लेफ्ट क्लिक को होल्ड रखिए एंड अपने माउस को ड्रैग करिए ताकि ये इस डॉक्यूमेंट में ऐड हो सके। तो देखिए यहाँ पे कर्सर के साथ एक बॉक्स बना रहा है, दैट मीन्स वो image है। तो जैसे ही मैं अपने लेफ्ट क्लिक यहाँ पे रिलीज करूंगा तो यहाँ पर मेरी image जो है वो ऐड हो जाएगी। तो जैसे ही मैंने यहाँ माउस अपना रिलीज करा है तो देखिए यहाँ पे मेरी जो image है जो मेरे डेस्कटॉप पर थी वो ऐड हो गई है। So this is the first way कि हम ड्रैग एंड ड्रॉप से कैसे अपनी image को ऐड कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट के अंदर। Now the second way is insert picture dialog. तो मैं इस image को डिलीट कर देता हूँ ताकि मैं दोबारा आपको दिखा सकूँ कि मैं कैसे ऐड करूँगा उस image को। तो हमें क्या करना है, इस इंसर्ट पे जाना है। इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर एक पिक्चर का ऑप्शन होगा। तो देखिए यहाँ पे जैसे ही मैं पिक्चर पे जाऊँगा यहाँ पे फ्रॉम फाइल ऑप्शन आ रहा है। तो जैसे ही मैं इस फ्रॉम फाइल पर क्लिक करूंगा तो क्या होगा, यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जहाँ पर मेरी images होंगी। मैं वहाँ पर जाके अपनी image को सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास काफ़ी सारी images हैं, तो मैं यहाँ पर ये वाली image सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करता हूँ एंड मैं ओपन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरी image ऐड हो जाएगी। So this is the second way जिसके थ्रू हम अपनी image को ऐड कर सकते हैं। Now the third way is image from the clipboard. तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, अपनी ड्राइव या किसी फोल्डर में जाना होगा जहाँ पर भी मेरी image सेव होंगी। तो मैंने अपनी जो images है वो मैंने अपने डेस्कटॉप पर सेव कर रखी हैं, तो मैं अपने डेस्कटॉप पर जाता हूँ। तो डेस्कटॉप पर जाने के बाद देखिए यहाँ पे मेरी image है, image को मैं कॉपी करूंगा। क्लिपबोर्ड का मतलब है कॉपी एंड पेस्ट, सीधी सी बात है। तो मुझे क्या करना है, अपनी image को कॉपी करना है। तो मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस सी प्रेस करना है एंड हमारी जो image है वो कॉपी हो जाएगी। तो नाउ अब मैं वापस अपने डॉक्यूमेंट को ओपन करता हूँ। तो जो image मैंने अपने डॉक्यूमेंट से कॉपी करी है वो मुझे यहाँ पर अब पेस्ट करना है। तो पेस्ट करने की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस वी। तो जैसे ही मैं अपनी की प्रेस करूंगा कंट्रोल प्लस वी, देखिए यहाँ पर मेरी image ऐड हो जाएगी। सो ये हमारा थर्ड तरीका है जिसके थ्रू हम अपनी images को ऐड कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट के अंदर।
I believe आप लोगों को शॉर्टकट कीज़ पता होंगी, ये जो बेसिक्स हमारी शॉर्टकट कीज़ है ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। Now the fourth way is through the scanner. तो स्कैनर ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा? सेम इंसर्ट पे जाएंगे, इंसर्ट पे जाने के बाद आपको पिक्चर में जाना है, पिक्चर में जाने के बाद आपको स्कैन का एक ऑप्शन मिलेगा। लेकिन ये ऑप्शन बस तभी काम करेगा जब आपके इस लैपटॉप में या फिर आपके कंप्यूटर में कोई प्रिंटर कनेक्टेड होगा। अभी मेरे सिस्टम में कोई भी प्रिंटर कनेक्टेड नहीं है, लेकिन मैं आपको तब भी दिखा रहा हूँ कि आपको कहाँ से, अ, images ऐड होंगी। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सेलेक्ट सोर्स पे क्लिक करना है। सोर्स पे क्लिक करने के बाद जो भी आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में प्रिंटर कनेक्टेड होते होंगे या फिर कनेक्टेड होगा, वो आपको सारे ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाएंगे। तो सपोज मेरे पास एप्सन का एल फोर हंड्रेड फाइव सीरीज़ का एक प्रिंटर है। तो अब जैसे ही मैं इस पर सेलेक्ट करूँगा और मेरा प्रिंटर कनेक्टेड होगा तो उसमें जो भी हमारी कॉपी रखी होगी और जो स्कैन हो रही होगी वो image हमारी यहाँ पर ऐड हो जाएगी। अभी मैं सेलेक्ट पे क्लिक करूँगा तो अभी कुछ भी नहीं होगा। ये काम तभी करेगा जब हमारा प्रिंटर कनेक्टेड होगा। Now the fifth way is from the gallery. तो आपको गैलरी दो जगह से मिल सकती है। पहला तो डायरेक्ट तरीका है, आपको यहाँ पे देखिए गैलरी का ऑप्शन दिख जाएगा। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर बहुत सारे हमारी images मिल जाएंगे आपको। सपोज मैं बैकग्राउंड या फिर कंप्यूटर ले लेता हूँ कोई, तो यहाँ पर देखिए कंप्यूटर से रिलेटेड काफ़ी सारी images हैं। सपोज हम इस लैपटॉप को ले लेते हैं एंड लैपटॉप को सेलेक्ट करने के लिए हमें क्या करना है, right click, insert and copy. तो देखिए जैसे ही मैंने इसको कॉपी करा, यहाँ पर हमारी जो image है वो ऐड हो गई है। एंड अगर आपको इस ऑप्शन को हाइड करना है फिर से, तो आपको क्या करना है, इस गैलरी पे दोबारा क्लिक करेंगे तो आपका ये ऑप्शन हाइड हो जाएंगे। एंड सेकंड वे इज आपको जाना है टूल्स पे। टूल्स पे जाने के बाद आपको गैलरी का ऑप्शन मिल जाएगा एंड आप इस पर क्लिक करेंगे तो सेम वैसे ऑप्शन आ जाएंगे जैसे आपके पहले आए थे। तो यहाँ पे डायग्राम ले लेते हैं। डायग्राम में कोई सा भी हम image ले लेते हैं। सपोज ये, सपोज ये डायग्राम ले लेते हैं, तो हम राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इंसर्ट एंड कॉपी। तो देखिए यहाँ पर हमारी अब ये image ऐड हो गई है। Now after adding the image to our document, अब हमें क्या करना है, इसको एडिट करना है या फिर अब हमें इसको मॉडिफाई करना है। तो जैसे कि आपने देखा होगा, जब भी मैं कोई image ऐड करता हूँ तो साथ ही साथ हमें ये टूल बार भी मिल जाती है। तो इस टूल बार के थ्रू आप अपने images को एडिट कर सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से। अगर बाई चांस ऐसा होता है कि अगर आपको ये टूल बार ना दिखे तो आपको क्या करना है, सपोज मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो अब हमें इस टूल बार को कहाँ से ढूंढना है, तो हमें जाना है व्यू पे। व्यू पे जाने के बाद हमें मिलेगा टूल बार का एक ऑप्शन और यहाँ जाने के बाद हमें मिलेगा एक पिक्चर का ऑप्शन। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए टूल बार फिर से आ गई है। अब मैं जैसे इस image पे क्लिक करूंगा तो ये इसके अंदर जो ऑप्शंस होंगे वो सारे इनेबल हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो हमारे सारे ऑप्शंस अब इनेबल हो गए हैं। नाउ अब मैं वन बाय वन इस पिक्चर टूल बार के सारे ऑप्शंस को आपको एक्सप्लेन करूंगा जो आपके CBSE बुक के अंदर भी है। Now the first point is graphics mode. इसके अंदर क्या है, हमें काफी सारे ऑप्शंस मिलेंगे, grey scale, black and white and watermark. तो मैं ग्रे स्केल ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ तो देखिए क्या इफेक्ट पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर जो मेरी image है जो इतनी कलरफुल थी वो अब यहाँ पर पूरी की पूरी ब्लैक एंड ग्रे में कन्वर्ट हो गई है। ऐसे ही मैं दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ ब्लैक एंड व्हाइट में, तो देखिए क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर जो मेरी image है वो बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट में कन्वर्ट हो गई है।
And the third one is watermark. तो वाटरमार्क पे क्या होगा, हमारी जो image है वो थोड़ी सी देखिए डल हो गई है। एंड वाटरमार्क का आपने यूज़ काफ़ी बुक्स पे और काफ़ी images पे भी देखा होगा, काफ़ी बार लिखा होता है कॉपीराइट इशू एंड काफ़ी जगह लिखा होता है आई स्टॉक या फिर पिंटरेस्ट, सारी जगह पर ये वाटरमार्क का यूज़ किया जाता है। तो ऐसे हमने क्या करा है, इस image को एक तरीके से वाटरमार्क में कन्वर्ट कर दिया है। तो आफ्टर दिस अगर हमें अपनी image को फ्लिप करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन है, flip horizontally and flip vertically. तो मैं अभी आपको पहले करके दिखाता हूँ फ्लिप हॉरिजॉन्टली। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए मेरी image जो है एकदम फ्लिप हो गई है हॉरिजॉन्टली। तो अगर मैं आपको फ्लिप वर्टिकली सेलेक्ट करके दिखाऊंगा तो देखिए हमारी जो image है वो बिल्कुल अपोजिट हो जाएगी। तो ये दोनों तरीके हैं जिनके थ्रू हम अपनी images को फ्लिप कर सकते हैं। नाउ अब हम मूव करते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, जहाँ पर हमें जैसे हमारे फ़ोन्स में images को लेकर काफ़ी filters होते हैं और हम जिनके थ्रू अपने images को बहुत बढ़िया बना सकते हैं, वैसे ही इसके अंदर भी कुछ इफेक्ट्स हैं या फिर filters कह लीजिए जिनके थ्रू हम अपनी images को बहुत बढ़िया बना सकते हैं। तो जैसा कि आप राइट हैंड साइड में एक टेबल देख पा रहे होंगे, इसके अंदर सारे ऑप्शंस एक्सप्लेन करे हुए हैं कि कौन से ऑप्शन से क्या होने वाला है। इसमें जो मैंने तीन ऑप्शंस को हाईलाइट नहीं कर रखा है, इसका रीज़न ये है कि हम जब इन इफेक्ट्स को या फिर इन filters को अप्लाई करेंगे अपनी image पर तो हमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको बस ध्यान रखना है कि इस ऑप्शन से क्या होगा। तो मैं आपको फर्स्ट ऑप्शन बताने वाला हूँ कि फर्स्ट ऑप्शन से हमारा क्या होगा। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा इन्वर्ट। तो मैं जैसे ही इस ऑप्शन को क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पे हमारी image जो है वो बिल्कुल चेंज हो गई है। अगर आपको कलर्स की नॉलेज है तो आपको पता होगा कि इन्वर्ट का मतलब क्या होता है, just opposite. Now the second option is smooth. तो मैं क्लिक करता हूँ और इस स्मूथ ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ। तो आप इस image पर ध्यान दीजिएगा, वैसे तो इफेक्ट ज़्यादा नहीं दिखेगा, लेकिन अगर दिख जाए तो बहुत बढ़िया बात है। तो मैं इस ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पे कुछ भी इफेक्ट तो नहीं पता चला है, लेकिन हमने ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है। इसलिए मैंने इन ऑप्शंस को हाईलाइट नहीं करा है क्योंकि इनका जो इफेक्ट है वो हमें इतनी आसानी से विजिबल नहीं होगा, लेकिन हमें पता होना चाहिए इनसे होगा क्या। देन हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है शार्पन। तो मैं इस image को शार्प करता हूँ तो देखिए शार्प का काम क्या होता है, increase the contrast of an image. लेकिन यहाँ पे हमें इतना ज़्यादा हाई कॉन्ट्रास्ट चेंज नहीं हुआ है कि हमें इतना अच्छी तरीके से विजिबल हो जाए कि ये ऑप्शन अप्लाई हुआ है या नहीं। देन हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है रिमूव नॉइस। नॉइस का मतलब होता है डिस्टॉर्शन आपकी image में होता है अगर, तो ये ऑप्शन उन डिस्टॉर्शन को रिमूव करता है। तो अगर मैं इस ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पर हमें वैसे इफेक्ट तो ज़्यादा नहीं दिखेगा, लेकिन हमारा ये जो ऑप्शन है वो अप्लाई हो चुका है। नाउ इसके बाद अब जो आने वाले ऑप्शंस हैं वो हमारे काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और आपको उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होता हुआ दिखेगा, या फिर जो भी हम चीज़ करने वाले हैं उनके बिहाफ पर हमें काफ़ी ज़्यादा filters या फिर इफेक्ट्स हमें दिखेंगे। तो अब मैं सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पर इसके बाद सोलराइजेशन। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। देखिए डायलॉग बॉक्स कहते हैं इसे। तो जैसे ही मैंने इस डायलॉग बॉक्स को ओपन करा है, यहाँ पर आपको एक image दिख रही है जिसका कलर बिल्कुल इन्वर्ट तरीके से हो गया है। जैसे अभी हमने शुरू में इन्वर्ट ऑप्शन सेलेक्ट करा था वैसे ही कुछ हो गया है। तो अगर हम यहाँ पे हमें थ्रेशोल्ड वैल्यू दे रखी है, सपोज मैंने इस थ्रेशोल्ड वैल्यू को 100 कर दिया तो देखिए मेरी जो image है वो बिल्कुल सही तरीके से जैसे विजिबल थी पहले वैसे ही दिखेगी। लेकिन अगर मैं इसकी वैल्यू को कम करता जाऊंगा तो ये जो हमारी image है ये हमारी इन्वर्ट होना शुरू हो जाएगी।
तो सपोज मैं यहाँ पे 50 करता हूँ, तो 50 करने के बाद एंड मैं करता हूँ ओके, तो देखिए यहाँ पर जो मेरी image है वो बिल्कुल थोड़ी थोड़ी इन्वर्ट होना शुरू हो गई है। अगर यहाँ पे एक ऑप्शन और है, अगर मेरे को इसको इन्वर्ट करना है तो मैं डायरेक्ट क्या करूँगा, इन्वर्ट पे क्लिक करूँगा और अभी ओके करते हैं तो देखिए यहाँ पे हमारी इन्वर्ट हो गई है। ना उसके बाद हमारा ऑप्शन आता है एजिंग का, तो मैं इसको उस ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ। देखिए हमारी image क्या हो जाएगा, ग्रे स्केल की तरह दिखना शुरू हो जाएगी। तो जैसे ही मैं इसकी वैल्यू इंक्रीज करूंगा तो देखते हैं क्या होता है। तो देखिए ये हमारी रेड हो गई है और मैं जैसे जैसे इसकी वैल्यू डिक्रीज करूंगा तो ये रेड होना कम हो जाएगी। सपोज मैं 50 करता हूँ तो हल्की सी रेड हो जाएगी। अगर मैं इसको 60 करता हूँ तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा डार्क रेड हो गया है और अगर मैं इसको 90 लेके आता हूँ तो ये और डार्क हो जाएगा। तो देखिए image जो है वो रेड कलर में कन्वर्ट हो गई है। ऐसे ही हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है पोस्टराइज का। इसके अंदर क्या होता है, makes a picture appear like a painting by reducing the number of colours used. तो ये जो हमारी image को हल्का सा पेंटिंग की तरह कन्वर्ट कर देगी। तो ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, इसके अंदर आपको पोस्टर कलर्स देने हैं, दैट मीन्स परसेंटेज देनी है या फिर नंबर देना है कि आपको कितने हाई लेवल तक इसमें जाना है। तो देखिए यहाँ पे मैं 90 देता हूँ तो आपको जो image है वो बिल्कुल वैसे ही दिखेगी जैसे पहले थी, लेकिन अगर मैं यहाँ पे नंबर को लेस करता हूँ तो देखिए यहाँ पर हमारी image चेंज होना शुरू हो जाएगी। देखिए यहाँ पर हमारा हल्का सा पोस्टर टाइप का इफेक्ट आ गया है। अगर मैं इसको बिल्कुल कम कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। सपोज मैं 1 कर देता हूँ और मैं ओके करता हूँ तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल चेंज हो गया हमारा image. तो ये होती है हमारी पोस्टराइज की functionality. Now next option is pop art. Pop art I think आप लोगों को पता होगा कि हमारा जो कलर्स हैं या फिर जो हमारा जो image के कलर्स होते हैं वो हमारे थोड़े से पॉप होते हुए दिखेंगे। तो जैसे ही मैंने इसको देखे सेलेक्ट करा है पॉप आर्ट को, यहाँ, यहाँ पर हमारी image का पूरा दिखने का तरीका या व्यू बदल गया एकदम। एक तरीके से हमारा जो डार्क कलर में थे वो एकदम हाईलाइट हो गए हैं एंड जो लाइट कलर में थे वो बिल्कुल एकदम डल हो गए हैं। ऐसे ही हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आता है चारकोल। चारकोल का मतलब है हमारा ब्लैक एंड व्हाइट तरीके से हमारी image आ जाएगी। तो देखिए जितने भी कलर्स थे हमारी image के अंदर वो सब खत्म हो गए हैं और बिल्कुल हमारा ब्लैक एंड व्हाइट कलर इसके अंदर ऐड हो गया है। So this is the functionality of charcoal. Now the second last option is relief. Relief से क्या होता है हमारा, तो इसमें क्या है, हमारे देखिए कॉर्नर्स दे रखे हैं और एक सेंटर में हमारा पॉइंट दे रखा है। अब ये क्या करता है, हमारी जो image है उसमें लाइट दिखाता है कि भाई कहाँ से पड़ेगी। अगर हमारी यहाँ से लेफ्ट टॉप से पड़ रही है तो हमारी जो शेडो है वो देखिए हमारी राइट हैंड साइड में क्रिएट होगी हमारी image के। अगर मैं लाइट की पोजीशन चेंज कर देता हूँ, कर देता हूँ राइट टॉप कॉर्नर, तो देखिए इसकी जो शेडो है वो हमारी लेफ्ट हैंड साइड में दिखाई देना शुरू हो गई है। तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ ऑप्शन को एंड ओके करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमारी जो image है इसकी जो शेडो है वो राइट हैंड साइड में विजिबल हो रही है। तो हमारा जो लास्ट ऑप्शन है वो है मोज़ेक। ये हम फंक्शनैलिटी काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं। अगर हमें अपने image को थोड़ा सा ब्लर करना है तो वो हम इसके थ्रू कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे विड्थ दे रखी है और हाइट दे रखी है, तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा इफेक्ट दिख जाए। तो मैं इसको 45 कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा आप प्रीव्यू में कि यहाँ पर image हमारी थोड़ी सी डिस्टॉर्ट हो गई है या फिर पिक्सल्स मर्ज हो गए हैं। और मैं इसको भी 45 ही कर देता हूँ ताकि आपको और ज़्यादा विजिबल हो एंड मैं ओके करता हूँ कि यहाँ पर जो मेरी image है वो एकदम ब्लर सी हो गई है। So this is the functionality of mosaic option.
So these are the options of filter जो हम अपनी image पर यूज़ कर सकते हैं। नाउ इसके बाद हमारा ऑप्शन आता है transparency का। Transparency का मतलब है हमारी image कितनी ज़्यादा विजिबल होनी चाहिए और कितनी हमारी हाइड होनी चाहिए। तो अभी जो हमारी transparency है वो है ज़ीरो परसेंट। अगर मैं इसको चेंज करके कर देता हूँ नाइन्टी परसेंट तो देखिए हमारी image जो है बहुत ज़्यादा हो गई है। तो अगर हम ज़ीरो रखेंगे तो हमारी image जो है बिल्कुल सही दिखेगी, और अगर हम इसकी जो वैल्यू है वो इंक्रीज़ कर देंगे तो हमारी जो image है वो यहाँ पर डल होना या फिर विजिबल होना कम हो जाएगी या फिर ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। अगर मैं इसको हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ तो हमारी image बिल्कुल भी नहीं दिखेगी। Now after this अब हम देखने वाले हैं कि अगर हमें अपनी image को क्रॉप करना है तो वो हम कैसे करेंगे। So there are two ways to crop our image. पहला तरीका है आप अपनी image पे जाके राइट क्लिक करिए एंड राइट क्लिक करने के बाद पिक्चर पे क्लिक करिए। तो देखिए यहाँ पर एक क्रॉप का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो क्रॉप में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, कीप स्केल और कीप image साइज। तो अगर मैं कीप स्केल करता हूँ तो क्या होगा वो देख लेते हैं। तो पहले यहाँ पे अगर हमें क्रॉप करना है तो लेफ्ट राइट टॉप बॉटम हमें चारों कॉर्नर्स दे रखे हैं जिन, जिनके थ्रू हम अपनी image को क्रॉप कर सकते हैं। तो मैं लेफ्ट से थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ। आप यहाँ पे प्रीव्यू में देख सकते हैं कि क्या क्या चेंजेस होंगे हमारी image पर। तो मैं इसको थोड़ा सा और ऐड कर देता हूँ और यहाँ पर ले लेते हैं एंड टॉप से भी थोड़ा कम कर लेते हैं ताकि थोड़ा टॉप से भी हम कम कर सकें एंड बॉटम से थोड़ा इंक्रीज करते हैं एंड हम राइट से कुछ नहीं करते क्योंकि हमारी जो image है वो बिल्कुल परफेक्ट है। नाउ अब इस रेशियो को हमें अप्लाई करना है अपनी image पे, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पर जस्ट ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो image पे जो हमने पॉइंट्स सेलेक्ट करे थे वो हमारी अब क्रॉप हो गई है। Now the second way is हमें अपनी image को क्रॉप करने के लिए क्या करना है, इस प्रॉपर्टी विंडो पे आना है। प्रॉपर्टी विंडो पे आने के बाद हमें पोजीशन एंड साइज के कॉर्नर में एक छोटा सा ये आइकन आ रहा है मोर ऑप्शन का। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा यहाँ पर देखिए क्रॉप का ऑप्शन हमें देखने को मिल जाएगा। तो इस बार मैं आपको दिखाता हूँ कीप image साइज वाला ऑप्शन। इसमें क्या होगा, हमारी जो image का साइज है वो वैसा ही रहेगा, हमारी जो image है वो स्ट्रेच हो जाएगी बस अगर हम क्रॉप करेंगे तो। तो ध्यान दीजिएगा हमारी इस image पर अब तो मैं इसको थोड़ा सा और ज़्यादा क्रॉप करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे हम आगे तक कर लेते हैं और टॉप से भी थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं ताकि थोड़ा सही हो जाए। तो अब मेरे को इस image को क्रॉप करना है। तो अब आप इस image पर ध्यान दीजिएगा कि अब यहाँ पर क्या इफेक्ट पड़ेगा जब मैंने कीप image साइज को सेलेक्ट करा है तो। तो मैं ओके करता हूँ तो देखिए क्या हुआ है, हमारी जो image है वो इसी साइज में आई है, बट हमारी जो image थी वो हमारी क्रॉप हो गई है, लेकिन उसका साइज चेंज नहीं हुआ है। बट इससे पहले जो मैंने ऑप्शन सेलेक्ट करा था उसके अंदर मेरी image का साइज भी चेंज हो गया था। So these are the two ways जिनके थ्रू हम अपनी images को क्रॉप कर सकते हैं। Now after क्रॉपिंग अगर हमें अपनी image को resize करना है, मीन्स हमने क्रॉप तो कर लिया लेकिन हम अब इस image को एडजस्ट भी करना चाहते हैं, मीन्स इसका साइज थोड़ा सा इंक्रीज करना चाहते हैं और स्ट्रेच करना चाहते हैं, तो हम कैसे करेंगे? तो जैसे हम अपनी image को सेलेक्ट करेंगे आपको सारे कॉर्नर्स पे ग्रीन कलर के पॉइंट्स दिखेंगे। तो इन पॉइंट्स के थ्रू हम अपनी image को resize कर सकते हैं।
तो देखिए जैसे ही मैं इस image को पकड़ के स्ट्रेच करूंगा तो हमारी जो image है वो प्रॉपरली मूव होना शुरू हो जाएगी। तो मैं अपना लेफ्ट क्लिक रिलीज करता हूँ, तो जैसे ही मैंने रिलीज करा है हमारी image का जो साइज़ है वो इंक्रीज हो गया है। अगर मेरे को सिर्फ खाली लेफ्ट एंड राइट से ही चेंज करना है इसका साइज़, तो मुझे क्या करना होगा, या तो मैं राइट हैंड साइड का जो ग्रीन पॉइंट है उसको स्ट्रेच कर सकते हैं, या फिर जो लेफ्ट हैंड साइड में जो पॉइंट है हमारा उसको क्लिक करके हम ड्रैग कर सकते हैं। तो मैं इसको होल्ड करता हूँ लेफ्ट क्लिक एंड ड्रैग करता हूँ इधर की साइड को। तो देखिए मेरी जो image है वो टॉप और बॉटम से चेंज नहीं हो रही है, सिर्फ खाली लेफ्ट से चेंज होगी। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो image है वो resiz हो गई है। ऐसे ही मैं बॉटम से कर सकता हूँ, बॉटम क्लिक करेंगे एंड ऊपर जाके हम इसको ड्रैग करेंगे तो, और जैसे ही मैं अपना माउस को रिलीज करूंगा तो देखिए ये फिर से हमारी image को resiz कर देगा। Now after this अब हम सीखेंगे कि अगर हमें अपनी image को रोटेट करना है तो वो कैसे करेंगे। हमारा जो open office है इसकी थोड़ी सी लिमिटेशन है comparison to M S Word. M S Word जो है बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड बहुत ज़्यादा ईजी भी है। तो इसके अंदर हमारी लिमिटेशन यह है कि हम अपनी image को ईजिली रोटेट नहीं कर सकते। अगर इसको रोटेट करना है तो हमें किसी और ऑप्शन में जाके इसको रोटेट करना होगा। अब वो ऑप्शन क्या है, हमें जाना है फाइल पर, पर जाने के बाद न्यू, न्यू के बाद बस दो ऑप्शन से, या तो हम प्रेजेंटेशन में चले जाएं या फिर हम ड्राइंग में चले जाएं। तो मैं यहाँ ड्राइंग में जाता हूँ। ड्राइंग में जैसे हम क्लिक करेंगे एक नई विंडो ओपन होगी और मुझे क्या करना है, यहाँ पर अपनी image को लाना है। तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर जाके अपनी image को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर इस image को पेस्ट करना है। तो जैसे मैं यहाँ पे अपनी image को पेस्ट करूँगा तो वो मेरी image यहाँ पर ऐड हो जाएगी। अब मेरे को इस image को रोटेट करना है। तो रोटेट करने के लिए हमारे पास ऑप्शन है यहाँ पर देखिए इफेक्ट्स का। इफेक्ट्स के बराबर में एक छोटा सा एरो है, मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पर हमारा एक ऑप्शन है रोटेट का। जैसे ही मैं इस रोटेट बटन पे क्लिक करूंगा हमारे जो ऊपर image के चारों तरफ ग्रीन पॉइंट्स आ रहे हैं वो रेड में कन्वर्ट हो जाएंगे। देखिए हमारे जो डॉट्स थे ग्रीन कलर में वो अब हमारे किस में कन्वर्ट हो गए हैं, रेड में। तो अगर मैं अब अपनी image को अगर रोटेट करना चाहता हूँ तो देखिए किसी भी पॉइंट पे जाके जैसे मैं अपने कर्सर को लेके जाऊंगा वो हमारा रोटेट होने का ऑप्शन विजिबल हो जाएगा। तो जैसे ही मैं अपने लेफ्ट क्लिक को यहाँ पे क्लिक करूंगा और होल्ड करके इसको रोटेट करूंगा तो मेरी जो image है वो रोटेट होना शुरू हो जाएगी। लेकिन एम एस वर्ड में बहुत ईजी है ये, हम उसी सॉफ्टवेयर के अंदर एम एस वर्ड के अंदर ही हम अपनी image को रोटेट कर सकते हैं। लेकिन हमारी जो open office है इसके अंदर ये लिमिटेशन है कि हमें किसी और सॉफ्टवेयर में जाके मीन्स ड्राइंग में या फिर प्रेजेंटेशन में जाके हमें हमें अपनी image को रोटेट करके कॉपी करके हमें अपने ओपन राइटर में पेस्ट करना होगा। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ क्योंकि मैंने रोटेट कर लिया। मैं इसको कॉपी करता हूँ कंट्रोल प्लस सी से एंड मैं अपने open office राइटर में जाता हूँ फिर से। तो अब मैं यहाँ पे अपनी image को पेस्ट करता हूँ। तो, तो देखिए यहाँ पर जो मैंने अपनी image को रोटेट करा था वो यहाँ पर अब विजिबल हो गई है। So this is the way जिसके थ्रू आप अपनी image को रोटेट कर सकते हैं open office राइटर के अंदर। Now the next main topic is drawing an object, कि अगर हमें कोई ऑब्जेक्ट ड्रॉ करना है या फिर कोई शेप ड्रॉ करनी है तो वो हम कैसे करेंगे।
उस ऑप्शन को विजिबल करने के लिए हमें क्या करना है, हमें जाना है व्यू पर। व्यू पर जाने के बाद टूल बार पर जाएंगे। टूल बार पर जाने के बाद हमें कहाँ जाना है, ड्राइंग ऑप्शन पे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, देखिए मेरे जो open office राइटर की जो बॉटम साइड है वहाँ पर हमारी एक टूल बार इनेबल हो जाएगी। देखिए यहाँ पर अब मेरी एक टूल बार इनेबल हो गई, जहाँ पर आप लोगों को शेप्स टाइप का कुछ दिख रहा होगा। तो यही हमारी है ड्राइंग टूल बार, जिसके थ्रू हम अपने काफ़ी सारे शेप्स बनाएंगे और इनको resize और इनको एडिट कर सकते हैं। तो जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जितने भी हमारे शेप्स हैं उनके नाम आपको दिख रहे होंगे। अगर आपको कुछ शेप्स यहाँ पर आपको नहीं विजिबल हो रही होंगी तो आपको क्या करना है, इस एरो बटन पे क्लिक करना है। एरो बटन पे क्लिक करने के बाद आपको विजिबल बटन पे जाना है। सपोज आपको कर्व वाला ऑप्शन चाहिए यहाँ पर, तो आपको इस पर क्लिक करना है और देखें यहाँ पर ये ऑप्शन विजिबल हो जाएगा। ऐसे अगर आपको किसी भी ऑप्शन को हटाना है यहाँ से तो आपको फिर से ये करना है, आपको सपोज स्टार वाले ऑप्शन को हटाना है तो आपको यहाँ से देखिए अभी स्टार वाला ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, और अगर आपको हटाना है तो आप क्या करेंगे, इसको क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ से स्टार वाला ऑप्शन हट जाएगा। अब अगर आपको कोई शेप ड्रॉ करनी है या फिर क्रिएट करनी है या फिर कोई ऑब्जेक्ट बनाना है तो आपको क्या करना है, जो भी आपको शेप क्रिएट करनी है तो आपको उसको सेलेक्ट करना है। सपोज मैं रेक्टेंगल सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद देखिए जो मेरा कर्सर है वो बदल गया है। तो मैं इसको क्या करूंगा, अपने लेफ्ट क्लिक को क्लिक करना है एंड अपने क्लिक को होल्ड करे रखना है। तो जैसे ही मैं अब इसको ड्रैग करूंगा तो देखिए यहाँ पर एक शेप क्रिएट होना शुरू हो जाएगी। तो जैसे ही मैंने इसको अपने लेफ्ट क्लिक को रिलीज करूंगा, ये हमारी शेप क्रिएट हो जाएगी। अब जैसे ही मैंने इसको रिलीज करा, यहाँ पर चारों तरफ इसके ग्रीन पॉइंट्स आ गए। अब I think आप लोगों को पता चल गया होगा कि ग्रीन पॉइंट्स क्यों हैं, ताकि हम अपने शेप को या फिर अपने ऑब्जेक्ट को resiz कर सकें। नाउ अब हमें इस ऑब्जेक्ट को या फिर शेप को एडिट करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। पहले तो आपको ऊपर टूल बार दिख रही होगी जिसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं जो आप इस ऑब्जेक्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको राइट हैंड साइड में भी एक टूल बार दिख रही होगी एरिया एंड लाइन के नाम से, जिसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें दिख जाएंगी। तो ये दोनों ही तरीके हैं जिनके थ्रू आप अपने ऑब्जेक्ट्स को एडिट कर सकते हैं। तो मैं आपको कुछ ऑप्शंस दिखा देता हूँ। सपोज यहाँ पर मेरे को कलर फिल करना है इसके अंदर, तो यहाँ पर देखिए काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं। तो अगर मेरे को कोई ग्रेडियंट कलर लेना है तो मैं इस पर सेलेक्ट करूंगा और देखिए यहाँ पर जो हमारा ग्रेडियंट कलर होता है वो क्या होता है, dark to light colour convert होना शुरू हो जाता है। तो ऊपर देखिए यहाँ पे हमारा डार्क ब्लैक आ रहा है और नीचे आते आते ये हल्का सा ग्रे होना शुरू हो गया है। ऐसे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कॉम्बिनेशन हैं हमारे जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऑरेंज ग्रेडियंट टू ले लेता हूँ। तो जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पर हमारा जो ग्रेडियंट कलर है वो चेंज हो गया है ऑरेंज टू येलो। तो ऐसे ही बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पर जिनके थ्रू हम अपने image को या फिर अपने शेप को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बना सकते हैं। अगर हमें अपने शेप की लाइंस जो है वो थोड़ी सी अब बोल्ड करनी है या फिर हाईलाइटेड करनी है तो हम यहाँ से उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। सपोज मैं 3.0 को सेलेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पर जो लाइन का जो बॉर्डर था वो हमारा थोड़ा बोल्ड हो गया है। और अगर इसका कलर भी चेंज करना है हमें अपनी लाइन का तो वो भी हम कर सकते हैं। तो सपोज मैं इसको थोड़ा सा ब्लू कर, कर देता हूँ। तो देखिए जैसे मैंने इसको ब्लू को सेलेक्ट करा है तो यहाँ पे हमारी जो लाइन का कलर है वो ब्लू हो गया है। नाउ अगर आपको इस ऑब्जेक्ट को resiz करना है तो आपको क्या करना है, आपको कॉर्नर से किसी भी ग्रीन पॉइंट को होल्ड करना है लेफ्ट क्लिक से एंड आप ड्रैग करेंगे तो आपका जो शेप है वो resiz होना शुरू हो जाएगा। तो जैसे ही मैं इसको अपने लेफ्ट क्लिक को छोड़ूंगा तो यहाँ पर मेरी जो image है वो resiz हो जाएगी।
Now the last point is, अगर हमारे पास एक शेप से ज़्यादा शेप्स हैं और अगर हमें उनको ग्रुप करना है तो हम कैसे करेंगे। तो पहले मैं आपको बता दूं कि ग्रुप करने का फ़ायदा क्या है। सपोज मेरे पास एक शेप और है और वो है हमारा सर्कल। तो अभी जो मैं इनको मूव करूंगा वो अलग-अलग होंगे मूव, क्योंकि ये दो पर्टिकुलर शेप्स हैं। अगर मैं सर्कल को मूव करूंगा तो सर्कल मूव होगा और मैं अपने रेक्टेंगल को मूव करूंगा तो ये रेक्टेंगल मूव होगा। लेकिन अगर मैं इन दोनों को कंबाइन करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि जहाँ पर भी ये image मूव हो ये एक साथ मूव हो, तो मुझे क्या करना है, इन दोनों को ग्रुप करना है। तो ग्रुप करने के लिए मुझे किसी भी एक image को पहले सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद मुझे शिफ्ट की प्रेस करना है। दूसरी शेप को या जो भी शेप है हमें ग्रुप करना है उसको क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारा अब ये बॉक्स जो है ये पूरा बड़ा हो गया है। और अब हमें क्या करना है, और अब हमें जाना है फॉर्मेट पे। फॉर्मेट पे जाने के बाद यहाँ पर एक ग्रुप का ऑप्शन है, तो जैसे ही मैं इसको ग्रुप पे क्लिक करूंगा हमारी अब ये image जो है ग्रुप हो गई है। अब मैं इसको कहीं से भी होल्ड करूंगा तो देखिए दोनों image मेरी एक साथ मूव होंगी। So this is the advantage of group option and ये बहुत ज़्यादा काम आने वाला ऑप्शन है। Now suppose अगर हमें इसको अनग्रुप करना है तो वो हम कैसे करेंगे, इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फिर से वहीं जाना है फॉर्मेट पे। फॉर्मेट पे जाने के बाद ग्रुप, एंड ग्रुप पे जाने के बाद हमें क्या करना है, अनग्रुप। तो जैसे ही मैं अनग्रुप पे क्लिक करूंगा अब ये दो सेपरेट image चेंज हो जाएंगी। अब देखिए मैं इसको अपना अलग मूव कर सकता हूँ और मैं इस image को अलग मूव कर सकता हूँ। एंड ये हमने UNIT 1 के सेकंड टॉपिक से रिलेटेड सारे पॉइंट्स को कवर कर लिया है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो इस टॉपिक से रिलेटेड या फिर इसके अलावा भी कोई टॉपिक से रिलेटेड कोई डाउट हो या फिर कोई प्रॉब्लम हो, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। एंड आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं for the quick response. I hope you like this video and आपको प्रैक्टिकली सारी चीज़ें समझ में आ गई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो so please give the thumbs up to my videos and share my videos and like and support my channel. Thanks for watching.